आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही डिलिशियस, टेस्टी और ठंडा Rose milk sharbat. इसको बनाना बहुत ही ईजी है और घर में अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ इसको आप आसानी से बना सकते हैं। ये गर्मियों में ठंडक और ताजगी भी देगा और इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी हैं। आप देखेंगे आगे हम इसके अंदर काफ़ी सारी हेल्दी चीज़ें ऐड करेंगे, तो बाहर की Coldrinks वगैरह पीने से अच्छा आप इसे घर पे बनाएं और इसे पिएं। और हाँ, ये रमज़ान के लिए भी बहुत अच्छी रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने लिया है एक लीटर मिल्क और ये हमने ली है पिसी हुई चीनी तीन से चार टेबलस्पून। ये आप तभी यूज़ करें अगर आप रूह अफ़ज़ा यूज़ कर रहे हैं तो। मैं इसमें रोज़ सिरप यूज़ करूँगी। कॉर्नफ्लावर हमें लेना है एक बड़ा चम्मच, बारीक कटे हुए बादाम एक से दो छोटा चम्मच, बारीक कटे हुए पिस्ता भी एक से दो छोटा चम्मच, इनको क्रंच के लिए ऐड करेंगे हम। तीन से चार बड़े चम्मच रोज़ सिरप और ये दस से बारह बादाम, दस से बारह पिस्ता, दस से बारह काजू और एक छोटे चम्मच सौंफ, एक बड़ा चम्मच मगज और ये चार से पाँच इलायची ली है हमने। और रोज़ सिरप जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो ऑलरेडी स्वीट है, अगर आप रोज़ सिरप नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आप रूह अफ़ज़ा के साथ चीनी मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ हम इन सब ड्राई फ्रूट्स को एक साथ पीस लेंगे। यहाँ मैं सौंफ, बादाम और पिस्ता, काजू और ये मगज के सीड्स एक साथ ऐड कर दे रही हूँ। और ये जो इलायची है इनके छिलके हटा के इनके बीच के सीड्स हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये देखिए मैंने सीड्स निकाल लिए हैं इलायची के। और ये देखिए बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करें क्योंकि इन ड्राई फ्रूट्स में ऑयल होता है तो ये बहुत ज़्यादा इकट्ठे होने लगेंगे, तो इसीलिए थोड़ा ही इनको ग्राइंड करें। तो यहाँ हमने मिल्क को बॉईल होने के लिए रख दिया है और क्योंकि हम शरबत बना रहे हैं इसीलिए इसको हम थोड़ा पतला रखेंगे और इसलिए हमने ऐड किया है एक ग्लास पानी इसमें। और ये देखिए ये अच्छे से बॉयल आ चुका है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसको आप लगातार चलाते ज़रूर रहें। अगर इसमें से मलाई यानी कि जो फैट कंटेंट है वो सेपरेट हो गया तो जब आप इसको ठंडा करने के लिए रखेंगे तो उसमें ऊपर मलाई जमने लगेगी। और यहाँ हमने लिया है कॉर्नफ्लावर, इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। काफ़ी स्मूथ रहना चाहिए, बिल्कुल भी लम्प्स नहीं रहने चाहिए इसमें। आप ये शरबत एक्चुअली कॉर्नफ्लावर के बिना भी बना सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो मिल्क को बॉयल होते हुए दो से तीन मिनट हुए हैं। अब इसी स्टेज पे हमने ऐड कर दिया है कॉर्नफ्लावर। फ्लेम जो है हमने मीडियम रखी थी और लगातार चलाती रही हूँ मैं इस मिल्क को। और कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद इसको पकाने के लिए दो से चार मिनट तक इसको आप लगातार चलाएं। जैसा कि मैंने कहा था इसको चलाते ज़रूर रहें।
तो इसे मीडियम फ्लेम पे पकाते हुए लगभग चार मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी ये पाउडर जो हमने बनाया है। अगर आपका ये जो पाउडर है थोड़ा लंपी हो जाए तो आप थोड़ा सा मिल्क इसके अंदर पहले ऐड करके इसको फेंट लें अच्छे से और फिर इसमें ऐड करें मिक्सचर में, तो इसके जो लम्प्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। मैं इस तरह से इसके लम्प्स ख़त्म कर लूँगी। ये देखिए, आप भी अगर इसी तरह का मिक्सचर आपका बना है, ज़्यादा लंपी नहीं है, तो आप भी इस तरह से चलाते हुए इसको स्मूथ कर लें। तो इसको मैं मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ और लगातार चलाती रह रही हूँ। अब अब लगभग चार से पाँच मिनट तक हमें इसे और पकाना है मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए। इसके अंदर आप अपनी पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अगर आपको इसके अंदर खजूर ऐड करने हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें बादाम और पिस्ता बारीक जो आ, काट के रखे थे हमने वो ऐड कर दे रही हूँ इसमें। और अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए, ठंडा हो गया है हमारा मिक्सचर अच्छे से। अब मैं इसमें डालूंगी रोज़ सिरप। रोज़ सिरप जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो ऑलरेडी मीठा है। अगर आप इसको रूह अफ़ज़ा के साथ बनाना चाहते हैं तो आप इसमें चीनी भी ऐड कीजिए, तीन से चार चम्मच अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो ये देखिए, मैंने ये फ्रिज में रख दिया था, अब ये बिल्कुल चिल्ड हो गया है। तो हमने ले लिया है एक ग्लास। अब इस ग्लास में हम इसको सर्व करेंगे। तो बन गया ना अच्छा सा बहुत ही हेल्दी सा ड्रिंक हमारा, और टेस्ट में ये बहुत ही टेस्टी है। आप इसको प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हम इसको गार्निश कर दे रहे हैं बारीक कटे हुए पिस्ते और बारीक कटे हुए बादाम के साथ। आप इसको रोज़ की पत्तियों से, रोज़ पेटल से भी गार्निश कर सकते हैं। तो रेडी है हमारा टेस्टी सा रोज़ मिल्क शरबत। बहुत ही न्यूट्रिशियस है, टेस्ट में भी काफ़ी टेस्टी है। तो आप इन गर्मियों में Coldrinks की बजाय इसे ट्राई करें, I am sure ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। और ये इफ्तार के लिए तो बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।